Infosys पे क्या रडार आया है, क्यों?
तो एम एन तो ऑब्वियसली इन्वेस्टर डे था तो हर्षदा ने उसके बाद में हाँ काफ़ी अच्छी मीट रही वो।
वो तो दिखाया, दोनों बुलिश ब्रोकरेजेस दिखा दी हमने।
Infosys पे आज दो ब्रोकरेज का जो है तर्क आया है। Jefferies की यहाँ एक बाय कॉल है, टारगेट है 1650 और CLSA के आउट परफॉर्मर कॉल है यहाँ पंद्रह के साथ। ऑब्वियसली यूएस में आईटी स्टॉक्स में काफ़ी अच्छा आपने मोमेंटम देखा है, लेकिन हम Infosys की स्पेसिफिकली बातें करें तो Jefferies का मानना ये है कि डिस्क्रिशनरी आईटी स्पेंड जो है वो इतने दिन से रुके हुए थे, वहाँ आपको फाइनली ग्रीन शूट्स दिख रहे हैं, पिकअप दिख रहा है, जिसका फ़ायदा आईटी Infosys को होना चाहिए। इसके अलावा काफ़ी सारी अपॉर्चुनिटीज़ आपको जनरेटिव एआई और बहुत सारा इन्वेस्टमेंट्स वहाँ Infosys की तरफ से आता हुआ दिखाई पड़ रहा है, जो लॉन्ग टर्म में बिजनेस भी लाएगा और कॉस्ट भी सुधारेगा। CLSA का भी यही मानना है कि कहीं ना कहीं सेल्स ग्रोथ रिवाइवल आने वाला है, जहां क्लाउड, डिस्क्रिशनरी स्पेंड और जनरल एआई, ये तीन सेगमेंट्स में आपको ज़्यादातर ग्रोथ आती हुई दिखाई देगी और सब्सटैंशियल अपॉर्चुनिटी आपको दिखाई पड़ रहा है, जिसके कारण Infosys को एक लीड मिल रही है जनरेटिव एआई सेगमेंट में, जिससे मार्जिन्स भी काफ़ी अच्छे सुधरेंगे। तो दोनों ही ब्रोकरेज काफ़ी कंस्ट्रक्टिव लग रहे हैं Infosys को लेके।
हम्म, Infosys अनाउंस कर दिया इसने नतीजों की तारीख 18 जुलाई को। इन्फी अपने अब कौन सा आएंगे, Q1 नंबर्स आएंगे, Q1 FY 25 के नंबर्स घोषित करेगा। ऐसी बता रहा था सुबह, अगली छुट्टी जाने वाली है अपनी 17 जून थी कल और 17 जुलाई को अगली, तो मतलब एक छुट्टी के बाद इन्फी के नंबर्स आएंगे।
हम्म
गौरांग सर, कैसा लग रहा है Infosys या आईटी एज अ पैक? काफी इंतजार कर लिया, सब कहते थे रिकवरी बैक एंडेड है, बैक एंडेड है, हमने एक डेढ़ साल निकाल लिया रिकवरी के इंतजार में, अभी तक आई नहीं है। लेकिन क्या आईटी अच्छा पोजीशन है? इन्फी खरीदोगे आप लोग? खरीद रहे हो या नहीं खरीद रहे हो?
तो अक्सर बाजार में लोग कोशिश करते हैं कि ऐसे क्षेत्र ढूंढे जहां पर योगदान नहीं मिला है।
साढ़े इक्कीस करोड़ है।
आईटी, स्पेशलिटी एग्रोकेमिकल्स और लाइफ इंश्योरेंस सेक्टर, ये तीन ऐसे हैं हमारे नजरिए से जिन्होंने योगदान नहीं दिया है और हम काफी लंबे समय से आईटी सेक्टर पर सकारात्मक सा नजरिया दे रहे हैं और चौथी तिमाही के नतीजों के बाद अब वो सुधार दिख रहा है आंकड़ों में आशीष, और हमारा आकलन ये कहता है कि शायद इस नए वित्तीय वर्ष में दूसरी तिमाही के बाद इसकी रफ्तार और बढ़ेगी आंकड़ों को सुधरने की। तो Infosys पर तो खरीदारी की राय है ही, उसके साथ साथ TCS, HCL Tech, Tech Mahindra ये दिग्गजों में, और मझौले या फिर छोटी आईटी क्षेत्र की कंपनियों में Cyient Limited, KPIT Tech, Tata Elxsi, Coforge जैसे जो नाम है, LTI Mindtree, L, LTT यानी कि एल एन टी टेक्नोलॉजीज, या इस सभी पर खरीदारी की राय है आशीष।
आ, ये पीवीआर आइनॉक्स को स्क्रीन पर रखिएगा। गाबा सर, ये गौरांग सर आपने देखी नहीं देखी चंदू चैंपियन? गाबा सर ने इतने दिल से रिव्यू दिया था आपको कि आप देखो।
नहीं, मैं गावा साहब को निराश कर रहा हूँ, मैंने अब तक देखी नहीं है।
अरे यार ये तो चीटिंग है। खैर 120 करोड़ की मूवी बनी है और इस एक्सटेंड वीकेंड में कितना कलेक्शन हो गया?
तो ये मंडे तक 27 करोड़ ब्रॉडली एक एस्टिमेट है, 27 करोड़ कलेक्ट हुआ।
यार गाबा सर तो मुश्किल है यार, अभी तो 100 करोड़ बचे हैं यार कमाने इसको।
बिल्कुल, और मैंने इन, इनको मैसेज भी भेजा पेटकर साहब को।
हाँ,
मैं बोला नेक्स्ट टाइम मैं अगर पुणे में आऊंगा तो कोशिश करूंगा आपसे मिलूंगा। वाकई में मैंने मैसेज भेजा उनको, उनका रिप्लाई भी आया।
आपके तो जलवे अलग ही हैं। खैर वीरू के पास चला जाए आज के सारे हॉट स्टॉक्स के लिए, उसके बाद पालविया साहब स्क्रीन पे दिख रहे हैं, उनसे उनका टॉप कॉल भी जानना है। वीरू, आज रडार पे क्या क्या है, हॉट स्टॉक्स कौन से?
बता दें कि Moneycontrol पर दिए गए विचार एक्सपर्ट्स के अपने निजी विचार होते हैं। वेबसाइट या मैनेजमेंट इसके लिए उत्तरदायी नहीं है। यूजर्स को Moneycontrol की सलाह है कि कोई भी निवेश निर्णय लेने से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलाह लें।